द्रीम फ्लाय द्वारा 9000 लोगों को खाना खिलाया दिली में ड्रीम फ्लाय रास्ट्र समासेवी संस्था द्वारा अनपूर्णा माता की कृपा से अब तक 9000 लोगों को भोजन खिलाया जा चुका है अब पुलिस वालों और सैनिकों को सैनिटाइजर और मास्क दिये गए हैं जब तक लॉगडाण रहेगा तब तक ये सेवा ऐसे ही चलती रहेगी और इस तरीके से ही लोगों को खाना खिलाती रहेगी ड्रीम फ्लाई संस्था ने 1200 लोगों के घर में सूखा राशन भी पहुँचाया जिसमें राश्च उपाध्यक्ष, नूर जहां, राश्च सचीर, आशा यादव, संजीव कुमार, राज कुमार, आकाश रावत, संजय कुमार आदी लोगों ने सहयोग किया देली से न्यूज रुपोर्ट जोगी बस्तियों वाले हैं उन लोगों को तक और सडकों पर जो विकारी पड़े हुए हैं, जिनकों कोई देखने वाला नहीं है, उन लोगों तक हमारी संस्ता, राशन पहुचा रही है, खाना पहुचा रही है, और यही नहीं हम लोग देश के सैनिकों के लिए जो जोटी लगाई हुई है, उन लोगों तक सेनेटाइजर और माक्स पहुचाने की कोशिश कर रहे हैं, थानों में जाकर हम लोग माक्स और सेनेटाइजर पहुचा रहे हैं, और हम लोग पक्षू पक्षियों को, जानवरों को, उनकी खुराग जो है, जैसे पक्षियों को, दाना और कुतों को दूद वगेरा, बिस्केट वगेरा, ब्रेड ये सब हम उन लोगों को खिला रहे हैं, हमारी NGO के हर कारेकरता पूरी मेहनत से हम लोगों के साथ इस मोहीम में लगे हुए हैं, और हमारी पूरी कोशिश है कि जैसे माननिय परदान मंत्री जी क्या आदेश है कि लोग अपने घरों में रहें, परेशान हैं लोग, उनको खाने की कोई सुविधा नहीं है, तो मैं पूरी कोशिश कर रही हूँ हमारी NGO के माध्यम से, कि हर घर तक, हर व्यक्ति तक खाना पहुचाया जाए, कोई भी व्यक्ति भूका ना रहे, और यदि किसी व्यक्ति को खाने में, राशन में कहीं भी कोई दिक्कत आती है, तो हैं मुझसे संपर्ख कर सकते हैं, और हम लोग जगा जगा, क्योंकि हमारी संस्था राश्टि एलेविल की संस्था है, तो हम हर प्रदेश में अलग-अलग लोगों को खाना पहुचा रहे हैं, अलग-अलग तरीके स हर व्यक्ति तक पहुचने की कोशिश कर रहे हैं, और इसमें हमारी संस्था की राश्टि एलेविल पादियक्ष नूर जहां, जो हमारे साथ हैं, राश्टि एमाहसच्चि आशायादब जो मैं खुद हूँ, और मेरे साथ संजीव कुमार हैं, सरसंदीब कुमार हैं, राज लोग मुझे सयोग कर रहे हैं, मेरे साथ टीम लगी हुई है पूरी, ताकि हम लोगों तो ग्राश्टि पहुचा सके, तैन्यवाद